हेलो गाइस, स्वागत है आपका Manisha commerce classes में। आज हम BRS टॉपिक को ही कंटिन्यू करेंगे। ये हमारा BRS टॉपिक के ऊपर फिफ्थ वीडियो लेक्चर है। आज का हमारा टॉपिक है when bank overdraft as per the passbook is given. Last video में हमने क्या किया था, जब favourable balance as per passbook दिया होता है, और आज की वीडियो में क्या है, जब overdraft as per the passbook दिया होता है। उससे पहले अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियोस के बारे में नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। When bank overdraft as per the passbook is given, ठीक है, जब पासबुक का credit balance या फिर overdraft बैलेंस दिया होता है तब हमें क्या करना होता है, जब हम bank reconciliation बनाते हैं, if we start reconciliation statement with bank overdraft as per the passbook, we have to see whether a particular item increase or decrease the overdraft as per the cash book. ठीक है, इसमें क्या है कि जब हम bank reconciliation statement बनाते हैं और हमें क्या दिया होता है, पासबुक का overdraft बैलेंस, ठीक है, तो हमें क्या देखना होता है, हमें ये देखना है कि cash book के हिसाब से, ठीक है, cash book का अगर जो अगर हमें cash book का overdraft दिया हो, ठीक है, cash book के हिसाब से cash book के overdraft को कौन सी चीजें इंक्रीज करेंगी और कौन सी चीजें डिक्रीज करेंगी। ठीक है, हमें क्या देखना होता है, जब तो हम cash book की bank reconciliation statement बनाते हैं, ठीक है, तब हम पासबुक के हिसाब से एंट्रीज पास करते हैं, और जब हम पासबुक की bank reconciliation statement बनाते हैं तब हम क्या करते हैं, cash book के हिसाब से एंट्रीज पास करते हैं। क्लियर है? Now add, तो हमें कौन कौन सी चीजें ऐड करनी है, those items which increase the overdraft of the cash book more than the passbook overdraft. समझ आया? मतलब क्या है, हमें वो आइटम्स ऐड करनी है, ठीक है, हमें वो आइटम्स ऐड करनी है जो cash book के overdraft को ज्यादा इंक्रीज कर रही हैं पासबुक के overdraft से। क्लियर है? एग्जाम्पल क्या है, cheque issued but not presented. देखिए, जब हम कोई चेक इशू करते हैं, ठीक है, तो हम cash book में क्या एंट्री डाल लेते हैं कि चेक इशू हो गया। हमारे हिसाब से क्या है, cash book का overdraft ज्यादा इंक्रीज होगा अगर हम चेक इशू करेंगे, ठीक है, बट अब वो प्रेजेंट नहीं हुए हैं तो पासबुक का तो बैलेंस सेम ही रहेगा, पासबुक का overdraft ज्यादा नहीं होगा, ठीक है। तो ऐसी आइटम्स जो cash book के overdraft को इंक्रीज करती हैं, ठीक है, जो cash book के overdraft को इंक्रीज करती हैं, उन्हें हम क्या करेंगे, ऐड। सेम इसी तरीके से डिडक्ट कौन से आइटम्स को करना है हमें, those items which decrease the overdraft balance of the cash book more than the passbook overdraft. Clear? यानी कि वो आइटम्स जो cash book के overdraft को डिक्रीज करती हैं more than the passbook overdraft, ठीक है, उन आइटम्स को हम क्या करेंगे, डिडक्ट कर देंगे। एग्जाम्पल क्या है, cheque deposited but not credited by bank. अब हमने क्या किया, कि बैंक में चेक डिपॉजिट करवा दिए, पर बैंक में अभी तक वो क्रेडिट नहीं हुए हैं, ठीक है। कैश बुक के हिसाब से क्या है, हमने चेक डिपॉजिट करवाए हैं, ठीक है। इट मीन्स क्या है, हमारा बैंक बैलेंस है जो इंक्रीज हो गया, या फिर हम कह सकते हैं कि जो हमारा overdraft है वो डिक्रीज हो गया, ठीक है, पर बैंक में नहीं हुआ। तो ज-, हम क्या कर रहे हैं, हम तो कैश बुक के हिसाब से देख रहे हैं, तो हम क्या करेंगे, उन आइटम्स को डिडक्ट कर देंगे। आई होप क्लियर होगी आप, हो गई आपको थ्योरी। अब हम इसका एक न्यूमेरिकल देख लेते हैं। न्यूमेरिकल देखिए, न्यूमेरिकल में क्या है, a firm has two bank account number 1 and account number 2। एक फर्म के दो बैंक अकाउंट है, account number 1 and account number 2। The following particulars relating to account number 1 are available as on 31st March 2016। ठीक है, हमें अकाउंट नंबर 1 की इंफॉर्मेशन दी हुई है 31st मार्च 2016 को। फर्स्ट पॉइंट क्या है, पासबुक बैलेंस डेबिट। जब पासबुक का debit balance हो तो वो क्या होता है, क्रेडिट। ठीक है, कैश बुक का debit balance हो जो, ठीक है, वो हमारा बैलेंस होता है, और कैश बुक का credit balance हमारा होता है overdraft. ऐसे ही जो पासबुक का credit balance होता है वो फेवरेबल बैलेंस होता है, और जो debit balance होता है वो होता है हमारा overdraft. ठीक है, तो पासबुक का debit balance है जो 30,000 है, overdraft है, तो हम न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे इसका। ये मैंने परफॉर्मा ड्रॉ किया है, परफॉर्मा तो आप सबको पता ही है, तीन कॉलम होते हैं इसमें, पर्टिकुलर्स, डिटेल्स, अमाउंट। ठीक है, ऊपर मैंने लिखा है bank reconciliation statement of account number 1 as on 31st March 2016, because हम अकाउंट नंबर 1 की bank reconciliation बना रहे हैं। कब बना रहे हैं, 31st मार्च 2016 को। ठीक है, हमारे पास क्या है, फर्स्ट पॉइंट था passbook balance, debit balance 30,000, या फिर हम क्या लिख सकते हैं, overdraft as per, overdraft as per passbook, amount column में लिख देंगे 30,000। उसके बाद हमारा सेकंड पॉइंट है, सेकंड पॉइंट क्या है, cheques drawn prior to 31st March but not presented as yet 8,000। मतलब क्या है, हमने चेक किया जो, ठीक है, 31st मार्च से पहले इशू किए थे बट अभी तक प्रेजेंट नहीं हुए हैं। ठीक है, अभी तक प्रेजेंट नहीं हुए हैं, इसका मतलब क्या है कि पासबुक में तो हमारा बैलेंस डिक्रीज नहीं हुआ, मतलब हमारा जो overdraft है, ठीक है, वो इंक्रीज नहीं हुआ और हमारा बैलेंस डिक्रीज नहीं हुआ। ठीक है, पर कैश बुक के हिसाब से हमारा overdraft इंक्रीज हो रहा है, क्योंकि एक तो हमारे पास पहले से ही overdraft है और ऊपर से हमने चेक इशू कर दिए, तो इट मीन्स क्या है, हमारा जो overdraft है वो इंक्रीज हो रहा है कैश बुक के हिसाब से 8,000 का। मैंने क्या कहा था कि जो चीजें कैश बुक के overdraft को इंक्रीज करती हैं उनको हम क्या करेंगे, ऐड। ठीक है, तो इसको क्या करेंगे हम, ऐड, ऐड लिख लेते हैं यहाँ पे। ठीक है, फर्स्ट एंट्री हम क्या ऐड करेंगे, cheques drawn Cheques drawn but not presented, but not presented. Clear है? Cheque drawn but not presented कितने के हैं? डिटेल कॉलम में लिख देंगे 8000 के। उसके बाद है हमारी थर्ड एंट्री। थर्ड एंट्री में क्या दिया हुआ है? Another cheque drawn on 31st March 2016 dishonoured on presentation 4000। ठीक है, मतलब क्या है, हमने एक चेक और ड्रॉ किया था, ठीक है, 31st मार्च 2016 को, बट वो प्रेजेंटेशन पे डिसऑनर हो गया। ठीक है, क्योंकि हमारे पास बैंक में बैलेंस तो था नहीं, पहले से overdraft चल रहा है, तो वो क्या है, डिसऑनर हो गया। 4000 का चेक था। ठीक है, अब क्या है, अब हम इस एंट्री का क्या करेंगे, cash book के हिसाब से हम इस एंट्री को क्या करेंगे, ऐड करेंगे। ऐड क्यों करेंगे, क्योंकि ये हमारा जो cash book के हिसाब से overdraft है, overdraft इंक्रीज कर रहे है क्योंकि हमने चेक ड्रोन किया है। ठीक है, चेक ड्रोन किया है तो हमारा overdraft क्या है, इंक्रीज हो रहा है, तो इसको हम क्या करेंगे, ऐड कॉलम में लिख देंगे। ठीक है, second cheque drawn but dishonoured on presentation, कितने का चेक था हमारा, 4000 का। क्लियर। नेक्स्ट है फोर्थ पॉइंट। फोर्थ पॉइंट में क्या दिया हुआ है, cheques paid into bank on 31st March 2016 but was not credited 14,000। ठीक है, वैसे तो मैं आपको इसका एग्जांपल में भी बता चुकी हूँ कि जब हम चेक बैंक में डिपॉजिट करवाते हैं, ठीक है, पर बैंक ने अभी तक हमारे अकाउंट में वो क्रेडिट नहीं किए, ठीक है, 31 मार्च तक, तो इट मीन्स क्या है, जो हमारा cash book के हिसाब से overdraft है वो इंक्रीज, सॉरी डिक्रीज होना चाहिए। डिक्रीज क्यों होना चाहिए, क्योंकि हम तो अपने हिसाब से बैंक में चेक डिपॉजिट करवा चुके हैं ना। ठीक है, cash book के हिसाब से हमारा क्या है, अब वो overdraft है जो डिक्रीज होगा 14,000 से, क्योंकि हमने तो 14,000 रुपीज बैंक में डलवा दिए, तो हम क्या करेंगे, इसको लेस कॉलम में डाल देंगे। लेस कॉलम लिख लेते हैं यहाँ पे। फर्स्ट एंट्री हम क्या लिखेंगे, cheques paid into bank, cheques paid into bank but not credited by bank. कितने के चेक है हमारे, 14,000 के। ठीक है, हम उसको लिख देंगे डिटेल कॉलम में। उसके बाद है हमारी entry <clears throat> फिफ्थ ट्रांजैक्शन है interest credited by bank but not entered in the cash book 800। ठीक है, मतलब क्या है कि बैंक ने हमारे अकाउंट में इंटरेस्ट डाल दिया 800 का, बट अभी तक हमारी कैश बुक में उसकी कोई ट्रांजैक्शन नहीं हुई है। अगर हमारी कैश बुक में कोई ट्रांजैक्शन नहीं हुई है, इट मीन्स क्या है कि हमारी कैश बुक का overdraft है जो वो इंक्रीज हो रहा है 800 के साथ। ठीक है, बट बैंक का जो पासबुक के हिसाब से overdraft है वो डिक्रीज हो रहा है 800 के साथ, क्योंकि उन्हें तो हमने इंटरेस्ट दिया है। ठीक है, बट हमारे कैश बुक के हिसाब से क्या है, overdraft है वो जो इंक्रीज हो रहा है, तो हम क्या करेंगे, इसको ऐड कर देंगे, इंक्रीज कर देंगे, क्योंकि हम तो कैश बुक के हिसाब से बनाएंगे। ठीक है, इधर क्या लिखेंगे, interest credited by bank, interest credited by bank, कितना इंटरेस्ट कितना दिया बैंक ने हमें, 800। ठीक है, तो नेक्स्ट एंट्री है हमारी transfer from account number 2 to account number 1 recorded by bank on 31st March 2016 but not entered in the cash book 6000। मतलब कि हमारे अकाउंट नंबर 2 से अकाउंट नंबर 1 में 6000 रुपीज ट्रांसफर हुए हैं 31 मार्च 2016 को। बैंक ने तो वो ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड कर लिया, मतलब हमारा जो overdraft है वो डिक्रीज हो गया अकाउंट नंबर 1 का, पर अभी तक हमने कैश बुक में उसकी कोई रिकॉर्डिंग नहीं की है। जब तक हमने उसकी कैश बुक में रिकॉर्डिंग नहीं की है तो कैश बुक के हिसाब से क्या है कि जो हमारा वो बैलेंस है, ठीक है, जो हमारा overdraft है वो कम नहीं हुआ, वो तो इंक्रीज ही हो रहा है। ठीक है, तो हम इसको क्या करेंगे, ऐड कर देंगे। ठीक है, हम क्या लिखेंगे इसमें, transfer from account number 2 to 1, transfer from account number 2 to account number 1, account number 1 recorded by the bank, recorded by the bank, ठीक है, but not recorded in cash book, but not recorded in the cash book. Clear है, कितना है, 6000। उसके बाद लास्ट एंट्री है हमारी bank charges debited by bank 20। ठीक है, बैंक चार्जेस है जो वो बैंक ने डेबिट किया है हमारे बैंक से 20 रुपीज। बैंक चार्जेस जो बैंक ने डेबिट किए हैं, ठीक है, उसके हिसाब से हमारा जो पासबुक का overdraft है वो इंक्रीज हो रहा है, क्योंकि वो बैंक ने डिक्रीज किए हैं पैसे, ठीक है, बैंक ने डिडक्ट किए हैं, पर हमें तो उनके बारे में कोई नॉलेज नहीं है। ठीक है, तो क्या है जो हमारे हिसाब से, ठीक है, bank charges debited by bank 20 है, हमारे हिसाब से हमें तो उसकी कोई नॉलेज नहीं है, हम क्यों अपना इंक्रीज करें। ठीक है, हम क्या करेंगे, उसको डिडक्ट कर देंगे, लेस कर देंगे, लेस करेंगे bank charges debited by bank, बैंक चार्जेस कितने के हैं? ट्वेंटी। बैलेंसिंग कर देंगे अब हम, इनका टोटल करेंगे तो कितना आ जाएगा? एटीन थाउजेंड एट हंड्रेड, ठीक है। एटीन थाउजेंड एट हंड्रेड को थर्टी थाउजेंड में ऐड कर देंगे, आ जाएगा हमारे पास forty eight thousand eight hundred. Similarly जो लेस वाली आइटम्स हैं उनको ऐड कर देंगे, उनका टोटल आ जाएगा हमारे पास fourteen thousand twenty, fourteen thousand twenty, ठीक है। अभी मैंने ब्रैकेट में लिख लिया क्योंकि ये माइनस की अमाउंट है। फोर्टी एट थाउजेंड एट हंड्रेड में से जब हम फोर्टीन थाउजेंड ट्वेंटी माइनस करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा thirty four thousand seven hundred eighty, ठीक है। ये हमारे पास आ गया thirty four thousand seven hundred eighty. ये है हमारा overdraft, overdraft as per cash book. हमने यहाँ पे overdraft as per cash book क्यों लिखा है? क्योंकि जो भी हमने आइटम्स डाली हैं, जो भी ऐड किया है, जो भी लेस किया है, वो हमने किसके अकॉर्डिंग किया है? ऑब्वियस है, कैश बुक के अकॉर्डिंग, ठीक है। मतलब आपको सम करते हुए एक चीज ध्यान में रखनी है, ठीक है। अगर तो हम कैश बुक का सम कर रहे हैं तो हम पासबुक के हिसाब से एंट्रीज डालेंगे, अगर हम पासबुक का सम कर रहे हैं तो हम कैश बुक के हिसाब से एंट्रीज डालेंगे। एंड अगर आपने अभी तक लास्ट वीडियोस नहीं देखी हैं BRS की तो उनका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां पे जाके चेक कर सकते हैं। Thank you.